तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बी एस सिक्स सेमेस्टर के Geography यानी कि भूगोल के सेकेंड पेपर के एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन एंड आंसर के बारे में। तो वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाली जिन भी स्टूडेंट की परीक्षा बी एस सिक्स सेमेस्टर की है और उनका सब्जेक्ट Geography यानी कि भूगोल है और वो सेकेंड यानी कि द्वितीय प्रश्न पत्र की परीक्षा देने वाले हैं। और तो ध्यान से वीडियो को कंप्लीट देखेंगे तो आपको उम्मीद है काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। आप सभी को मालूम है कि सिक्स सेमेस्टर में पर सब्जेक्ट के दो पेपर होंगे, तो इसमें भी Geography में भी दो पेपर होंगे, ठीक है। तो सेकेंड पेपर से जुड़े question answer है और एमसीक्यू टाइप के हैं, क्योंकि कुछ यूनिवर्सिटी ऐसी है जहाँ पर एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन आएंगे, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन परीक्षा में पूछे जाएंगे। और ये जो वीडियो है मेजर और माइनर, जिन भी स्टूडेंट का मेजर सब्जेक्ट है Geography या फिर माइनर सब्जेक्ट है Geography, उन सभी के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो पहला प्रश्न है कि ब्रह्मांड एवं पृथ्वी की उत्पत्ति के संदर्भ में ज्ञान भारत में किस ग्रंथ से प्राप्त होता है? मतलब कि ब्रह्मांड एवं पृथ्वी की जो शुरुआत है, उत्पत्ति है, इसकी जानकारी आपको भारत के किस ग्रंथ से प्राप्त होती है या फिर जानकारी मिलती है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही कॉमन, बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है, लेकिन आप सभी के एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा पुराणों के भुवन रूप से इसका ज्ञान है, नॉलेज है, जानकारी है, मिलती है पुराणों की भुवन रूप से। इसी तरह आपको बहुत सारे ऑप्शन दिए जाएंगे, जो सही होगा उसको आपको टिक करना होता है, ठीक है। इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सही। अगला प्रश्न है कि पुराणों के अनुसार पृथ्वी के अतिरिक्त कितने ग्रह माने गए हैं? तो पुराणों के अनुसार पृथ्वी के अतिरिक्त यानी पृथ्वी को अलावा जो कि ग्रह माने गए उनकी जो संख्या है, बहुत ही कॉमन सा प्रश्न है, आठ। आप सभी को मालूम कि हमारे ब्रह्मांड में कुल नौ ग्रह हैं, जिसमें से आठ संख्या ये है और एक पृथ्वी है, यानी कि कुल मिला के नौ है। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है पृथ्वी के अतिरिक्त, तो पृथ्वी को यहाँ पर छोड़ दीजिए, उसके अलावा कितने हैं, तो आठ है, तो पृथ्वी को लेकर नौ हो गया। अगर ये पूछता कि पुराणों के अनुसार पृथ्वी, पृथ्वी देखिए पुराणों के अनुसार या फिर ग्रंथों के अनुसार ब्रह्मांड में कितने ग्रह हैं, ठीक है, नौ ग्रह हैं या फिर ग्रह हैं, तो आप वहाँ पर सिलेक्ट करते हैं नौ, लेकिन यहाँ पर पृथ्वी के अतिरिक्त है तो आठ सिलेक्ट करेंगे। क्वेश्चन को अच्छे से समझ लेंगे तभी उसका उत्तर देंगे, वरना क्वेश्चन आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भास्कराचार्य का जन्म हुआ था किस सन में हुआ था? तो भास्कराचार्य का जो जन्म है, ध्यान रखेंगे आप सभी, इनका जो जन्म है वो ग्यारह सौ चौदह ईस्वी में हुआ था। सही जवाब इसका ए नंबर हो जाएगा, ए नंबर सही जवाब ग्यारह सौ चौदह ईस्वी में हुआ था। बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही कॉमन प्रश्न है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि भास्कराचार्य के ग्रंथों में खगोलीय वैधशाला बनाने और वेध लेने के बहुत से मंत्रों का वर्णन किया गया है, उनमें मुख्य मंत्रों की संख्या कितनी है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, ठीक है, चार बताया है, ओके। अगला प्रश्न है कि किस भारतीय महाकाव्य यानी कि ग्रंथ के अनुसार संपूर्ण भूमंडल पर इक्ष्वाकु वंश या सूर्यवंशी का राज्य दुष्यंत के पुत्र जो भरत थे, ठीक है, भरत के काल से ही चला आ रहा है। तो ध्यान रखेंगे इस प्रश्न का जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मूल रामायण के अनुसार बी नंबर सही जवाब। अगला कि आर्यभट्ट का जन्म हुआ था, किस सन में हुआ था? बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही कॉमन और सिंपल सा प्रश्न है। तो आर्यभट्ट का जो जन्म है वो सन ठीक है चार सौ छिहत्तर ईस्वी में हुआ था। ध्यान रखेंगे, सही जवाब हो जाएगा इसका ए नंबर। ओके, अगला प्रश्न है कि आर्यभट्ट ने पृथ्वी के संदर्भ में क्या बताया है, या फिर आर्यभट्ट ने पृथ्वी के संदर्भ में बताया है कि, जो बताया है वो सही उत्तर मतलब इस प्रश्न का ये हो जाएगा कि उन्होंने बताया है कि पृथ्वी चपटी है, परिधि जो उसकी है मतलब कि पृथ्वी जो है वो चपटी आकार की है, ठीक है, और परिधि जो है इसकी चौबीस हज़ार आठ सौ तीस मील है, ठीक है, सही जवाब ये हो जाएगा। अगला है कि भारतीय संस्कृत एवं सभ्यता मानी जाती है कितने सौ वर्ष पूर्व से कितने, मतलब कि कितने सन से कितने सन तक मानी जाती है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो आठ नंबर जो प्रश्न है इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ध्यान रखेंगे ए नंबर हो जाएगा, ठीक है, ठीक है, चार हज़ार से पाँच हज़ार वर्ष पूर्व, ठीक है, ध्यान रखेंगे चार हज़ार से पाँच हज़ार वर्ष पूर्व मानी जाती है, ठीक है। अगला है कि आर्यों का सबसे प्राचीन ग्रंथ कौन सा है? ये भी बहुत ही कॉमन, बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है, हार्ड लेवल का है। तो आर्यों का सबसे जो प्राचीन ग्रंथ है वो है ऋग्वेद, ए नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि भारतीय भौगोलिक ज्ञान को बांटा जा सकता है सिंधु सभ्यता काल में, वैदिक काल में, महाकाव्य काल में, किसमें बांटा जा सकता है? सही जवाब कौन सा होगा इसमें से? तो ध्यान रखेंगे भारतीय भौगोलिक ज्ञान को बांटा जा सकता है, ध्यान रखेंगे बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। वैदिक काल में भी बांटा जा सकता है, ठीक है, और सिंधु सभ्यता काल में भी बांटा जा सकता है, महाकाव्य काल में भी बांटा जा सकता है, इसलिए सही इसका उत्तर हो जाएगा उपयुक्त में से सभी, डी नंबर सही जवाब होगा, ठीक है। अगला कि पुरालेख विद्या का क्या मतलब होता है या फिर क्या अभिप्राय होता है, ठीक है। तो पुरालेख विद्या का अभिप्राय होता है शिलालेखों का अध्ययन करना, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भूमध्य रेखा के निकट किस तरह के वन पाए जाते हैं? तो भूमध्य जो रेखा है उसके निकट जो वन पाए जाते हैं, ठीक है, वो पाए जाते हैं उष्णकटिबंधीय वन। कौन से पाए जाते हैं? उष्णकटिबंधीय वन पाए जाते हैं, डी नंबर सही उत्तर होगा। अगला कि वैदिक काल में भौगोलिक ज्ञान की प्राप्ति के साधन कौन से हैं? तो वैदिक काल में भौगोलिक ज्ञान प्राप्त के जो साधन हैं, ध्यान रखेंगे, जल स्थल भी है, मतलब जल स्थल मंडल भी है, पृथ्वी द्वारा भी है, वायुमंडल द्वारा भी है, इसलिए इसका सही जवाब उपयुक्त में से यानी कि इनमें से सभी हो जाए, क्योंकि ये सभी प्राप्त के साधन हैं, ठीक है। वैदिक काल में भौगोलिक ज्ञान जो मिल सकता है, ठीक है, उनके प्रमुख साधन यही है, पृथ्वी द्वारा, वायुमंडल द्वारा, जल स्थल मंडल द्वारा, इसलिए सही उत्तर डी हो जाएगा।
अगला प्रश्न है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व में कौन सा स्थान है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से ध्यान रखना है, क्षेत्रफल के दृष्टि से जो भारत का स्थान है वो है सातवां स्थान। और 2000 अप्रैल 2023 के रिकॉर्ड के मुताबिक भारत दुनिया भर का यानी विश्व भर का सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश है। ठीक है, 2023 अप्रैल के रिकॉर्ड के मुताबिक। अगला प्रश्न है कि स्वतंत्रता से पहले कौन सा भारतीय क्षेत्र काला पानी के नाम से जाना जाता था? तो ध्यान रखेंगे, सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अंडमान निकोबार द्वीप समूह स्वतंत्रता से पहले भारतीय क्षेत्रफल काला पानी के नाम से जाना जाता था। ध्यान रखेंगे, आ, मतलब कि स्वतंत्रता से पहले कौन सा भारतीय क्षेत्र काला पानी के नाम से जाना जाता तो अंडमान निकोबार है, ध्यान रखेंगे। अगला कि ठीक है, वराह मिहिर कहाँ के निवासी थे? ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वराह मिहिर जो थे वो कहाँ के निवासी थे? अवंती उज्जैन के थे। अगला है कि वराह माहिर ने भूगोल को कितने भागों में डिवाइड किया है, फिर कितने भागों में विभाजित किया है? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, इन्होंने जो इसको डिवाइड किया है वो किया है ज्योतिष शास्त्र में भी किया है और गणित शास्त्र में भी किया है, संहिता में भी किया है, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा डी नंबर, क्योंकि इन्होंने सभी में विभाजित किया है। डी नंबर सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन की वराह मिहिर की पुस्तक लिखी थी, वराह मिहिर की पुस्तक लिखी थी गृह संहिता में, उपनिषद संहिता में, वेद संहिता में, किसमें लिखी थी? ठीक है, सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, गृहीत संहिता में। अगला प्रश्न है कि वराह मिहिर की खोज थी, चंद्रमा पृथ्वी का चक्कर लगाता है, मतलब कि वराह मिहिर की खोज जो है, समझ लीजिए क्वेश्चन पहले, वराह मिहिर जो थे इन्होंने खोज, इनके अनुसार खोज थी, इनकी खोज जो थी, इन्होंने कहा कि भैया हमने खोज किया सूर्य, पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है, या फिर चंद्रमा पृथ्वी का चक्कर लगाती है, या फिर उपरोक्त में से दोनों, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो वराह मिहिर ने जो खोज की है, इनको जानकारी मिली, उन्होंने कहा कि चंद्रमा पृथ्वी का चक्कर लगाता है। सही जवाब ए नंबर होगा। अगला है कि भूगोलवेत्ता भूगोल को कितने भागों में विभाजित करते हैं? तो जो भूगोलवेत्ता है यानी कि जिन्होंने भूगोल लिखा है, बहुत सारी पुस्तक लिखी है भूगोल में, तो कितने भागों में ये लोग डिवाइड करते हैं इसको? तो ध्यान रखेंगे, ये लोग विभाजित करते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान रखेंगे। मेन इन ऑप्शनों में से दो भागों में, पहला है खगोल, ठीक है, पहला भूगोल, दूसरा है खगोल। तो यहाँ पर दोनों सही हैं, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा सी नंबर, ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन है कि खगोल किस बारे में अध्ययन किया है? खगोल किस बारे में अध्ययन किया है? पृथ्वी, अंतरिक्ष, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो खगोल जो है वो अंतरिक्ष के बारे में अध्ययन किया है। अगला है कि भूगोल शास्त्री किस बारे में अध्ययन, मतलब कि भूगोल शास्त्री किस बारे में अध्ययन किया था, मतलब जो भूगोल शास्त्री होते हैं उन्होंने किस बारे में अध्ययन किया है। तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ध्यान रखेंगे बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न, अगर आपको मालूम तो बेशक कमेंट सेक्शन में बताइए। चलिए इस प्रश्न का उत्तर आप सभी बताइए, देखते हैं कितने स्टूडेंट को मालूम है। अगला है कि प्राचीन भारत में भूगोल जानने के साधन हैं। तो प्राचीन भारत में भूगोल जानने के जो साधन हैं वो हैं वेद पुराणों से भी जानकारी हो सकती है, महाभारत रामायण से भी हो सकती है, जैन एवं बौद्ध धर्म से हो सकती है, इसलिए ये सभी साधन हैं, उपरोक्त में से सभी सही जवाब होगा। अगला है कि गणित में सर्वप्रथम दशमलव का प्रयोग और महत्व बताया था कौन से प्रमुख भूगोलवेत्ता ने, फिर कौन से प्रमुख विद्वान ने। तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, ए, ठीक है, वराह मिहिर ने बताया था सर्वप्रथम दशमलव का महत्व और प्रयोग, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि आर्यभट्टीयम पुस्तक किसने लिखी है? तो आर्यभट्टीयम पुस्तक जो है वो लिखी गई है आर्यभट्ट के द्वारा, सही जवाब ए होगा। अगला है कि धन्वंतरी विद्वान थे, तो धन्वंतरी जो विद्वान थे वो थे आयुर्वेदाचार्य भी थे, चिकित्सा विज्ञानों में भी उनको नॉलेज थी, ठीक है, इसलिए सही जवाब सी हो जाए, क्योंकि ये भी सही है, ये भी सही है, ठीक है। धन्वंतरी विद्वान आयुर्वेदाचार्य भी थे और चिकित्सा विज्ञान में भी एक्सपर्ट थे, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि कालिदास के किस रचना में भौगोलिक और षड ऋतु का वर्णन मिलता है? तो कालिदास की उस रचना का नाम है, ठीक है, ध्यान रखेंगे इनकी मतलब कि दो रचनाओं में भौगोलिक षड ऋतु का वर्णन मिलता है, जो कि पहली है ऋतुसंहार और दूसरी है मेघदूत, ठीक है, तो दोनों में मिलता है, इसलिए सही जवाब डी हो जाएगा, बी और सी दोनों। अगला कि ब्रह्मगुप्त की लिखित पुस्तक है, तो ब्रह्मगुप्त की जो लिखित पुस्तक है ध्यान रखेंगे, सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ब्रह्म सिद्धांत भी है और खंड गद, ठीक है, खाद्य भी है, इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा सी नंबर, ए और बी दोनों। अगला है कि ब्रह्मगुप्त ने पृथ्वी का व्यास कितना बताया है? तो ब्रह्मगुप्त ने पृथ्वी का जो व्यास बताया है ध्यान रखेंगे, वो बताया है इन्होंने पंद्रह सौ इक्यासी योजन सात हज़ार नौ सौ पाँच मील, ठीक है, सही जवाब ये होगा। अगला प्रश्न है कि पंच सिद्धांतिक पुस्तक किसने लिखी है? तो पंच सिद्धांतिक सॉरी पंच सिद्धानिका सिद्धा सिद्धानिका सिद्धानिका पुस्तक किसने लिखी है? तो पंच सिद्धानिका जो पुस्तक है वो लिखी गई है वराह मिहिर के द्वारा, सही जवाब बी होगा। अगला है कि वराह मिहिर ने पुस्तक लिखी है, कौन सी लिखी है? तो वराह मिहिर ने जो पुस्तक लिखी है उसका नाम है पंच सिद्धानिका और वृह जातक, ठीक है, वृहत संहिता और लघु जातक, यानी कि इन्होंने सारी पुस्तकें लिखी इन ऑप्शनों में से, इसलिए सही जवाब हो जाएगा उपरोक्त में से सभी। अगला है कि भास्कराचार्य किस ग्रंथ में खगोलिकी की पांच पद्धतियां बताई गई हैं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर पंच सिद्धानिका में बताई गई हैं, सही जवाब ये होगा। अगला प्रश्न है कि सूर्य स्थिर है, क्या है? सूर्य स्थिर है और पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है, ये बात किसने कही है? तो यह बात जो कही गई है वो आर्यभट्ट के द्वारा कही गई, ए नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि भौगोलिक विकास के कितने काल होते हैं? तो भौगोलिक विकास के जो काल होते हैं, ठीक है, वो ठीक है, युग या फिर काल, चार युग होते हैं, फिर चार काल होते हैं, ध्यान रखेंगे, डी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि पुराणों में वर्णित जम्बू द्वीप किस भूखंड का नाम है? तो पुराणों में वर्णित जम्बू द्वीप जो भूखंड का नाम है, ध्यान रखेंगे, सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यूरोपिया, ठीक है। अगला है कि इरे इरेटोस्थनीज थे, ठीक है, इरे इरेटोस्थनीज जो थे वो ध्यान रखेंगे, इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्रसिद्ध यूनानी गणितज्ञ एवं खगोल शास्त्री भी थे, ठीक है। जो इरेटोस्थनीज लोग थे, ठीक है, या फिर इरेटोस्थनीज जो थे वो प्रसिद्ध यूनानी गणितज्ञ थे और खगोल शास्त्री भी थे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि जियोग्राफिया नामक ग्रंथ के गणितीय भूगोल का समावेश किसने किया है? तो उस विद्वान का नाम है, ध्यान रखेंगे, अनेक्सीमंडर, ठीक है, अनेक्सीमांडर, अनेक्सीमांडर नाम है। अगला है कि ग्रह सिद्धांत किसकी रचना है? तो ग्रह सिद्धांत जो रचना है वो है टॉमली का, ठीक है, टॉमली जी का है, ठीक है, ध्यान रखेंगे, विद्वान है एक। अगला है कि किसने पृथ्वी को ब्रह्मांड का केंद्र माना है? तो जिन्होंने पृथ्वी को ब्रह्मांड का केंद्र माना है उनका नाम है टॉलसी, ठीक है, ए नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि रोम के भूगोल विद्वानों में प्रसिद्ध है, तो रोम के भूगोल विद्वानों में जो प्रसिद्ध है वो प्रमुख विद्वान हैं स्ट्रोवो, ठीक है, स्ट्रेवो, ये नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि भूगोल के प्रादेशिक अध्ययन का जन्मदाता माना जाता है, किसको माना जाता है? तो माना जाता है अरस्तु को, या फिर दोनों को, या फिर टोलमी को। सही जवाब इसका होगा कि इसमें से किसी को रोम के भूगोल विद्वान में, मतलब एक मिनट, हाँ एक मिनट फिर से समझते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। ये कह रहा है कि भूगोल के प्रादेशिक अध्ययन का जन्मदाता माना जाता है, तो इनमें से कोई तो जन्मदाता है नहीं, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा किसी को नहीं माना जाता, क्योंकि इसमें जन्मदाता है ही नहीं, भूगोल के प्रादेशिक अध्ययन का जन्मदाता कोई इन ऑप्शनों में से है ही नहीं। अगला है कि भूगोल के प्रदेश प्रादेशिक अध्ययन के जन्मदाता जो हैं, ध्यान रखेंगे, सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर स्ट्रोबो, क्योंकि उसमें स्ट्रोबो ऑप्शन ही नहीं था, इसमें स्ट्रोबो ऑप्शन है, इसलिए सही उत्तर बा नंबर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है कि किसने सर्वप्रथम क्षेत्रीय भिन्नताओं के अध्ययन को स्पष्ट रूप में समझा था और बताया था कि विश्व में एक भूभाग दूसरी भूभाग में भिन्न है, एक भूभाग दूसरी भूभाग से भिन्न है। तो ये जो बात है वो स्ट्रोबो ने कही थी। सही जवाब सी नंबर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि टोलमी का जन्म हुआ था, तो टोलमी का जन्म जो हुआ था वो हुआ था यूनान में। सही जवाब इसका हो जाएगा बी नंबर। अगला है कि टोलमी की ग्रंथ जियोग्राफिया प्रकाशित हुई थी कितने भागों में? तो ये प्रकाशित हुई थी आठ भागों में। सही उत्तर इसका सी नंबर हो जाएगा। तो आपकी भी परीक्षा में इसी प्रकार के कुछ देखने को मिलेंगे क्वेश्चन। तो धीरे धीरे एग्जाम की तैयारी करते रहिए। हम आप हमारा प्रयास यही है, आप सभी की एग्जाम की तैयारी कराते रहेंगे। हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी देते हैं, सब्जेक्टिव भी देते हैं। बस एग्जाम की तैयारी में जुटे रहिए। आपका अपना ही चैनल success2u है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको समय रहते सारी पीडीएफ विथ आंसर मिलती रहेंगे Telegram व्हाट्सएप पे। जय हिंद।